Anarchy का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Anarchy का मतलब होता है अराजकता, अव्यवस्था, गड़बड़ी, कुप्रबंध या शासनहीनता। यानी कि anarchy refers to the state of disorder और एब्सेंस ऑफ गवर्नेंस और सेंट्रल अथॉरिटी। यानी कि Anarchy जो है उस अवस्था को कहा जाता है जब सरकार नहीं होती है या कोई शासन नहीं होता है। In an anarchic system there is no recognised government body और ruling authority that enforces laws and regulates societal behaviour. यानी कि जो Anarchy सिस्टम होता है या अनार्किक सिस्टम होता है उसमें कोई भी गवर्नमेंट नहीं होती, कोई भी सरकार या कोई रूलिंग अथॉरिटी नहीं होती है जो कानून बना सके या कानून को लागू कर सके और लोगों का जो बिहेवियर है, सामाजिक व्यवहार जो है उस पर लगाम लगा सके। Instead individuals and communities are left to govern themselves based on voluntary cooperation, mutual aid and decentralised decision making process. यानी कि जो Anarchy वाला सिस्टम होता है उसमें लोग जो है अपने नियम बना लेते हैं, अपने अपने रूल बना लेते हैं और म्यूचुअल कोऑपरेशन या आपसी मदद से या आपसी सहयोग से जो है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस करते हैं। तो इसको अराजकता की स्थिति कहा जाता है। यानी कि जब कोई भी सरकार नहीं होती या पूरा तरीके से कोई संविधान लागू नहीं होता तो ऐसी अवस्था को Anarchy कहा जाता है। वैसे इसका इस्तेमाल अव्यवस्था या गड़बड़ी के लिए भी किया जाता है। तो जैसे कि आप ये कहें कि अराजकता सरकार की अव्यवस्था की स्थिति है तो आप कह सकते हैं anarchy is a state of disorder of government. या आप ये कहें कि कानून एवं व्यवस्था बिगड़ने से अराजकता उत्पन्न हो सकती है तो आप कह सकते हैं anarchy can result from breakdown of law and order. या अगर आप ये कहना चाहें कि शासन के पतन से देश में अराजकता का दौर शुरू हो गया तो आप कह सकते हैं the collapse of the regime led to a period of anarchy in the country. यानी कि या तो सरकार ना हो या सरकार का फिर कंट्रोल ना हो तो ऐसी स्थिति को Anarchy कहा जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।